सो, अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आप सभी को मालूम है कि YouTube पे videos बना लेना बहुत ही इजी हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे जो कि वीडियो के ऊपर व्यूज़ लाना या फिर अगर हम बात करें उसको रैंक कराना YouTube पे, ये बहुत ही डिफिकल्ट चैलेंज हो जा रहा है। तो यहाँ पे आज की इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ कि किस तरीके से आप जो कि YouTube पे अपने videos को यहाँ पे रैंक कराओगे। और यहाँ पे आप लाइव प्रूफ के साथ में देख सकते हो ये फोर्थ नंबर पे ये वीडियो रैंक कर रही है। और ऐसे अगर हम बात करें तो कई सारी वीडियो जो कि आप जो है कि टॉप पे भी रैंक करा सकते हो, इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे टूल के बारे में जो कि आपको रैंक कराने में मदद करती है। तो यहाँ पे आप उसके माध्यम से ईजिली रैंक करा सकते हो। इसमें जो भी टैग वगैरह लगे हुए हैं, जो भी डिस्क्रिप्शन लगे हुए हैं, जो भी अगर हम बात करें यहाँ पे टाइटल लिखा गया है, सिर्फ और सिर्फ इसी की मदद से लिखा गया है। तो यहाँ पे मैं आपको लेके आऊँगा इसके डैशबोर्ड में और यहाँ पे देखो ये वीडियो है जो कि रैंक कर रही है नंबर फोर्थ पे, और ये मेरा चैनल है जो कि आप देख सकते हो WEOM TECH के नाम से ये चैनल है। तो सवाल यहाँ पे ये है कि आप भी कैसे रैंक कर सकते हो, आप कैसे इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और ये बिल्कुल फ्री है, यहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं देना है, कोई भी पैसे नहीं देना है, कुछ भी नहीं करना होता है। सिंपल इस टूल को इंस्टॉल कर लेना होता है। इसके एक्सटेंशन है, जैसे कि अगर हम बात करें तो यहाँ पे अभी सबसे पहले आप कीवर्ड देख लो कि ये किस तरीके से कीवर्ड आपको यहाँ पे देता है। अब हम क्या करते हैं, कीवर्ड्स को ढूंढते हैं, मतलब एक स्पेसिफिक कीवर्ड को ढूंढेंगे और उसे लेके आएंगे, पेस्ट करेंगे, उसकी कंपटीशन क्या है, उसकी वैल्यू क्या है, हमें कुछ पता नहीं होता है। तो हम क्या करते हैं, गूगल से उठाते हैं, उसको लाके यहाँ पे टैग में डाल देते हैं। ये हमें नहीं करना होता है, हमें जो है कि कुछ इस तरह के टूल का इस्तेमाल करना होता है जिसका नाम मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से ये आपकी बता देता है उसकी वैल्यू क्या है, उस टैग की मतलब रैंकिंग करने के चांसेस क्या है। यहाँ पे ग्रीन में आपको ये शो करता है। तो सवाल यहाँ पे ये है कि जैसे मैं प्लस के टैब पर क्लिक करता हूँ तो देखो ये ऐड हो जाता है ये सेटिंग में। तो जब ये ऐड हो जाता है ये कुछ इस तरीके से दिखने लगता है। वैसे ही अगर हम बात करें तो आपको जो है कि यहाँ पे दिखाए गए टैग के अंदर, मतलब जो भी टैग दिखाए जा रहे हैं वो टैग को आपको ऐड करना होता है, ठीक है। जितना आप बेहतरीन टैग को आप ऐड करोगे, खास करके आपको इसको कीवर्ड को रिसर्च करते वक्त आपको यहाँ पे क्लिक करके देखना होता है कि किस तरीके से उसकी वैल्यू क्या है, उसकी सर्च अगर हम बात करें उस वो कीवर्ड कितना आपको रैंक करके देगा, कितना ट्रैफिक देगा, वो सारी चीज़ें एनालाइज करनी होती है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये वेरी गुड की कैटेगरी में आ रहा है, इसका मतलब ऑलमोस्ट ये सही है कीवर्ड, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन कई सारे ऐसे कीवर्ड्स होते हैं जो कि अगर मैं ओबीएस स्टूडियो को सर्च करके एंटर मारता हूँ तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाएगा। इसकी पुअर, मतलब यहाँ पे ये है कि इसकी सर्च वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है लेकिन इसके अंदर competition भी बहुत है, मतलब बहुत सारे कंटेंट है, बहुत सारे वीडियो है इसकी इसके अंदर। और सर्च वॉल्यूम की बात करें तो वो एक्सीलेंट है। लेकिन इसके ऊपर अगर हम बात करें, इस कीवर्ड के ऊपर हम काम करते हैं तो ज़्यादातर चांसेस है कि रैंक ना करे, मतलब नहीं ही रैंक करेगी। तो इसको देखते हुए मुझे ये टूल काफ़ी अच्छा लगा। इसका नाम है TubeBuddy और TubeBuddy एक बिल्कुल फ्री प्लेटफॉर्म है और इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अंदर जो है कि बहुत सारे फीचर्स हैं, जो कि मुझे सबसे बेहतरीन जो फीचर अब तक का लगा है वो इसका जो है कि यहाँ पर टैग का जो कि ऑटोमेटिक टैग जनरेट करके देने वाला सिस्टम लगा है।
जैसे कि मैं और भी वीडियो के अंदर चले आता हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कुछ और वीडियो के अंदर जब मैं आता हूँ तो उसमें टैग की वैल्यू क्या दिखाती है और उसका टैग का रिस्पॉन्स क्या है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, और ये देखिए इसकी रैंकिंग को लोड कर रहा है। इसमें जो भी रैंकिंग होती है वो यहाँ पे शो करने लगता है, टॉप पे रैंक कर रहा है, फर्स्ट पे रैंक कर रहा है, वो शो करता है। लेकिन फ़िलहाल अभी इसमें कौन सा भी रैंक नहीं कर रहा। हम इसको देख लेते हैं, किसी और को भी देख लेते हैं। बहुत सारी ऐसी वीडियो है जिनको मैंने ऑप्टिमाइज़ किया है इस टूल की मदद से, TubeBuddy टूल की मदद से, और ये फोर्थ नंबर पे रैंक हो रही है। आप ऐसे ही अगर हम बात करें तो ऐसे ही करके आप कई सारे वीडियो को रैंक करा सकते हो। बस अपने थंबनेल पे आप फोकस करिएगा, थंबनेल पे काम करिएगा, आपको बहुत ही बेटर रिजल्ट आपको मिलेगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो थोड़ा नेट का इशू है, लेकिन यहाँ पे हम कवर कर लेते हैं कि किस तरीके से अगर आप चाहते हो कि इसको रैंक कराना तो आप TubeBuddy के साथ में जुड़ सकते हो। इसके एक्सटेंशन आते हैं, जो कि ये एक्सटेंशन है, ये एक्सटेंशन आप यहाँ से देख सकते हो। और इस एक्सटेंशन में कीवर्ड एक्सप्लोरर है और SEO स्टूडियो है, कीवर्ड टॉपिक प्लानर है, और, और भी अगर हम बात करें बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन जो इसका मुझे TubeBuddy का सबसे बेस्ट मुझे जो लगा है अब तक का सबसे बेहतरीन, वो है सिर्फ और सिर्फ टैग का। टैग का फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो ये टैग हमें देता है जो कि ग्रीन में दिखाता है, और जो टैग अगर हमारे लिए अच्छे नहीं है उसे जो है कि रेड में दिखाता है, और जो टैग ऑलमोस्ट ठीक ठाक है उसे जो है कि येलो में दिखाता है। ठीक है, ये ऑरेंज में दिखा रहा है, मतलब ये ये टैग मतलब ऑलमोस्ट बहुत बेकार है, इससे मतलब रेड वाले से अच्छा है, लेकिन हाँ अगर येलो में दिखाता है तो आप समझो कि वो मतलब ठीक ठाक है, और अगर ग्रीन में दिखाता है तो मतलब आप उसका यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे यही चीज़ें हैं, इसके अंदर आ, हमें ऑप्टिमाइज़ करना होता है और उसको जो है कि बस प्लस के ऊपर क्लिक करना होता है, ऑटोमेटिक यहाँ पे टैग ऐड हो जाएंगे। और ये TubeBuddy का ये आप देखोगे तो एक बहुत ही बेहतरीन फीचर्स यहाँ पे मुझे देखने को मिला है। इसके माध्यम से अगर हम बात करें तो बहुत सारी वीडियो रैंक कराई जा सकती है। लगातार काम करके आप जो है कि कई सारी वीडियो के ऊपर काम करके अपनी वीडियो को रैंक करा सकते हो। आप जो है कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा फीचर इसका इस्तेमाल कर सकते हो। प्लस यहाँ पे सर्च एक्सप्लोरर भी है, जो भी कीवर्ड आप यहाँ पे सर्च करते हो इससे रिलेटेड वो उसकी क्वालिटी क्या है वो कीवर्ड की। प्लस अगर हम बात करें रिलेटेड सर्च यहाँ पे दिखा देता है कि इससे रिलेटेड सर्च कौन कौन से लोग कर रहे हैं। प्लस अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे कॉमन टैग, वीडियो टैग दिखा देता है जो कॉमन होते हैं, इससे मिलता जुलता और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे कीवर्ड स्टेटस भी आप देख सकते हो, इस कीवर्ड में मोस्ट व्यू कितना आया है। तो लास्ट व्यू यहाँ पे अठारह आए हैं, इसका मतलब यह है कि इस पर्टिकुलर कीवर्ड पे काम करना बेकार होता है। ठीक है, ज़्यादा व्यूज़ नहीं है, लेकिन अगर लास्ट व्यू अगर यहाँ पे ज़्यादा दिखाता है इसका मतलब यहाँ पे आप ज़्यादा फोकस कर सकते हो। तो मुझे TubeBuddy काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी फ्रेंडली है, इसके साथ में काफ़ी टाइम से मैं जुड़ा हूँ और काफ़ी टाइम से मैं इसके ऊपर काम करता हूँ। इसका फ्री प्लान भी है और प्रो प्लान भी है, पैसे दे के भी आप ले सकते हो और फ्री में भी ले सकते हो। मेरा फ़िलहाल स्टार प्लान चल रहा है और आप जो है कि इसे फ्री में भी आप ले सकते हो, परचेज भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। इसके एक्सटेंशन को इंस्टॉल करना है, डेस्क मोड में जाना है या फिर इसे अपग्रेड का यहाँ पे एक टैब आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और जब आप क्लिक करोगे तो ये अपग्रेड हो जाएगा ऑटोमेटिक। वहाँ पे जाओगे, क्लिक करोगे, पेमेंट करोगे और जैसे पेमेंट कर दोगे ये जो है कि अपग्रेड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप फ्री में भी यूज़ कर सकते हो। तो ये बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है TubeBuddy का, ख़ास करके यूट्यूबर्स के लिए जो क्रिएटर हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा ये साबित हो रहा है टूल, तो आप ट्राई कर सकते हो। सो आई होप जो कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बात करेंगे और टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.